डाउनलोड करें AstroSage कुंडली ऐप और तुरंत पाएँ 50 पेज की कुंडली बिल्कुल मुफ्त।
नमस्कार, आप देख रहे हैं AstroSage टीवी और मैं हूँ आपका अपना एस्ट्रो गुरु मृगांक। आज हम बात करेंगे दिसंबर 2017 के मासिक राशिफल की। लेकिन हम आगे बढ़े उससे पहले यदि अभी तक भी आपने हमारे यूट्यूब चैनल AstroSage टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया अभी कीजिए और इस पूरी वीडियो को देखने के बाद आपको पसंद आती है तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। यदि आप हमसे संपर्क करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप हमसे जुड़ सकते हैं। तो आइए जानते हैं दिसंबर 2017 का मासिक राशिफल। तुला राशि। इस माह शनि आपके तीसरे भाव से गोचर करेंगे, जिसके कारण आपके साहस, पराक्रम, बुद्धि व कौशल में बढ़ोतरी होगी। आप अपने कार्य क्षेत्र में जमकर मेहनत करेंगे। भाई बहनों से मतभेद व स्वास्थ्य हानि संभव है। संतान को शिक्षा में काफ़ी सफलता मिलने की संभावना है। गुरु का प्रथम भाव से गोचर आपकी आध्यात्मिक उन्नति में सहायक होगा। पारिवारिक सुखों में वृद्धि संभव है। इस दौरान बुध की तीसरे भाव में गोचरीय स्थिति आपके भाग्य में भी वृद्धि करेगी। आपको कम मेहनत से ज़्यादा लाभ मिलने की संभावना रहेगी। पिताजी का स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। राहु का दशम भाव से गोचर आपकी नौकरी में परिवर्तन, विवाद या तबादला करा सकता है। काम धंधे को लेकर आप लगातार छोटी छोटी यात्राएँ कर सकते हैं। संघर्ष क्षमता काफ़ी अच्छी रहेगी। केतु के चतुर्थ भाव में गोचर स्थिति आपकी माता के आध्यात्मिक क्रियाकलापों में वृद्धि करेगी। मंत्र, योग व गूढ़ विद्याओं के प्रति उनकी रुचि जगेगी। मंगल का प्रथम व शुक्र का द्वितीय भाव में गोचर आपको आर्थिक सफलता प्रदान करेगा। बिजनेस में आपको अच्छा लाभ मिल सकता है। सूर्य का दूसरे भाव से गोचर जबरदस्त धन लाभ की ओर इशारा कर रहा है। इस समय आपको भूमि, मकान के कार्य से लाभ मिल सकता है। प्रॉपर्टी खरीदने की संभावनाएँ भी नजर आ रही हैं। पारिवारिक जीवन के लिए कोई नया विवाद खड़ा हो सकता है। पारिवारिक जिम्मेदारियों को पूरा करने के लिए आप लोन भी ले सकते हैं। इस समय आपके भाई बहनों को स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहना होगा। साथ ही उनकी विदेश यात्रा करने की संभावना है। अपने पिता से आपको पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा व उनका स्वास्थ्य भी काफ़ी अच्छा रह सकता है। इस दौरान संतान शिक्षा के क्षेत्र में आश्चर्यजनक प्रगति कर सकती है, परंतु अपने स्वास्थ्य का ध्यान भी रखना होगा। इस समय आपकी ऐसे पुराने मित्रों से मुलाकात संभव है जिनसे आप लंबे समय से मिलने को तत्पर थे। आर्थिक जीवन। आर्थिक तौर पर समय आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। आप धन कमाने के लिए अत्यधिक प्रयास करेंगे और आपका यह प्रयास सफल भी रहेगा। इस दौरान आपका खर्चा कुछ अधिक रह सकता है। बेहतर यही रहेगा कि आप अपने खर्चों पर नियंत्रण करना सीख लें। इस समय किसी मित्र से आपको आर्थिक मदद भी मिल सकती है। वैसे दूसरे भाव से गोचर कर रहा सूर्य आपकी आर्थिक स्थिति को सुदृढ़ बनाने में पूरी मदद करेगा। इस माह अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए आप लोन ले सकते हैं। हालाँकि नौकरी में वेतन वृद्धि होने से धन लाभ होने की भी संभावना है। अगर आपका कार्य क्षेत्र सिल्क, पशुपालन, वस्त्र, दूध व दूध से बने उत्पाद, सौंदर्य उत्पाद आदि से जुड़ा हुआ है तो आप लाभ की उम्मीद कर सकते हैं।
प्रेम व वैवाहिक जीवन। प्रेम व वैवाहिक जीवन के लिए समय शानदार हो सकता है। इस माह अपने जीवन साथी से आपके रिश्ते बहुत ही मिठास भरे रहेंगे। संबंधों में और अधिक मजबूती लाने के लिए अपने साथी के विचारों का आदर करें व उन्हें पूर्ण सम्मान दें। वैसे इस दौरान आपके पार्टनर को कोई बड़ी आर्थिक उपलब्धि प्राप्त हो सकती है। प्रेम संबंध के मामलों में आपको सतर्कता रखनी होगी। अपने प्रेमी से प्रेम व आदर से पेश आएं। व्यर्थ क्रोध करने से कोई लाभ नहीं होगा, अलबत्ता रिश्तों के बिगड़ने की संभावना और बढ़ सकती है। प्रेमी के साथ किसी खूबसूरत स्थल की सैर या कोई अच्छा उपहार देना आपके लिए संबंधों में आ रही कड़वाहटों को खत्म कर सकता है। स्वास्थ्य। इस माह राशि स्वामी शुक्र के दूसरे भाव में गोचर के कारण आप ज़्यादा शारीरिक श्रम कर सकते हैं। आप जोश व ऊर्जा से भरे रहेंगे और एक ही समय पर कई कार्यों को एक साथ निपटा सकेंगे। इसी वजह से आपको शारीरिक व मानसिक थकान रह सकती है। काम के साथ साथ सेहत का ख्याल भी रखना आपके लिए बेहद ज़रूरी होगा। ज़्यादा मानसिक तनाव लेना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकता है। परिवार के साथ वक्त बिताना आपको मानसिक शांति प्रदान करेगा, साथ ही उनके साथ किसी आनंददायक स्थल की सैर आपको तरोताज़ा रख सकती है। वैसे अपनी फिटनेस लेवल को बनाए रखने के लिए रोज़ाना व्यायाम करना भी आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा। इस महा उपाय के रूप में चांदी का सिक्का जल में डालकर घर में रखना आपके लिए लाभदायक रहेगा और इस माह की शुभ तारीखें आपके लिए होंगी छः, पंद्रह और चौबीस तारीख। तो ये था दिसंबर 2017 के लिए मासिक राशिफल। इसी तरह हमारे अन्य वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए astrosage टीवी को, जो कि हमारा यूट्यूब चैनल है। इसके अतिरिक्त अपने भविष्य से जुड़ी किसी भी जानकारी के लिए डाउनलोड कीजिए astrosage कुंडली ऐप को और पाइए अपने जीवन से संबंधित किसी भी समस्या का समाधान। पुनः आप सभी को आने वाले मास की शुभकामनाओं के साथ आपका अपना एस्ट्रो गुरु मृगांक।